हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप लोग के एग्जाम की प्रिपरेशन बेटा बहुत ही बढ़िया चल रही होगी, राइट? तो बच्चों स्वागत है आप लोग का GST Revision की थर्ड क्लास के अंदर। अभी तक हम लोग जो है वो तीन टॉपिक्स ओवर कर चुके हैं, supply under GST, time of supply और वैल्यू ऑफ supply. अगर आपने ये तीन टॉपिक्स मिस कर दिए हैं तो मैं आई बटन में उनका लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उनका लिंक छोड़ दूंगा, उन टॉपिक्स को भी वहां से जाकर कवर कर लीजिएगा। सुपर फास्ट रिवीजन चल रहा है जो कि आपको एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बीच में छोड़ के मत जाइएगा। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करिएगा, राइट। इस वीडियो में हम लोग लाइक टारगेट रखते हैं 150 का। मुझे पता है आप लोग बहुत ही ईजिली वो लाइक टारगेट अचीव करा देंगे। Without wasting any further time, let's start our revision of composition scheme. तो Composition Scheme क्या है मेरे बच्चे? सर Composition Scheme एक ऑल्टरनेटिव मेथड है जो कि डिजाइन किया गया है स्मॉल टैक्स पेयर्स के लिए जिनका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर प्रिस्क्राइब्ड लिमिट तक रहता है। Composition Scheme ऑप्शनल स्कीम है, कंपलसरी नहीं है। स्मॉल टैक्स पेयर चाहे तो Composition Scheme ऑप्ट करे, चाहे तो Composition Scheme ऑप्ट ना करे। अब सर ये स्मॉल टैक्स पेयर कौन है? बेटा स्मॉल टैक्स पेयर वो व्यक्ति है जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर 1.5 करोड़ रुपीस से ज्यादा का नहीं है। तो अगर आपका पिछले साल का टर्नओवर 1.5 करोड़ एक्सीड नहीं करता है तो सरकार आपको ऑप्शन देगी कि आप चाहे तो Composition Scheme ले लें, चाहे तो आप नॉर्मल स्कीम ले लें। अगर आप स्पेशल कैटेगरी स्टेट नस्टा M3 को बिलोंग करते हैं तो आपके लिए टर्नओवर की लिमिट 1.5 सीआर से घटाकर 75 लाख कर दी गई है। नस्टा M3 का मतलब है नागालैंड, उत्तराखंड, सिक्किम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, आपका मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, ये आठ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के अंदर लिमिट जो है 75 लाख की है। इनके अलावा अगर आप और कहीं से ऑपरेट कर रहे हैं तो आपके लिए लिमिट 1.5 सीआर की है। अब एक बात समझने वाली है, ये जो आपका टर्नओवर है ये एग्रीगेट टर्नओवर है, मतलब कि पैन इंडिया का टर्नओवर कंसीडर किया जाता है। तो अगर आपके मल्टीपल ऑफिसेस चल रहे हैं इंडिया के अंदर, मल्टीपल ब्रांचेस चल रही हैं इंडिया के अंदर, तो सब ब्रांचेस के टर्नओवर को कंसीडर किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर आप अगर चार जगह से ऑपरेट करते हो, आप अगर चार जगह से ऑपरेट करते हो, लेट से आप मुंबई से ऑपरेट करते हो, आप कानपुर से ऑपरेट करते हो, आप जयपुर से ऑपरेट करते हो, आप लुधियाना से ऑपरेट करते हो, तो ये चारों नॉन स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं। आपका जो एग्रीगेट टर्नओवर देखा जाएगा वो इन चारों का मिलाकर देखा जाएगा।
इन चारों का मिलाकर देखा जाएगा। और अगर आप स्पेशल कैटेगरी में ऑपरेट करते हो, लेट्स से आप नागालैंड में ऑपरेट करते हो, उत्तराखंड में ऑपरेट करते हो, सिक्किम में ऑपरेट करते हो, त्रिपुरा में ऑपरेट करते हो, तो आपका जो एग्रीगेट टर्नओवर देखा जाएगा बेटा, वो एग्रीगेट टर्नओवर देखा जाएगा 75 लाख का। लेकिन अगर आप स्पेशल कैटेगरी और नॉन स्पेशल कैटेगरी दोनों में ऑपरेट करते हो, लेट्स से आप मुंबई में ऑपरेट करते हो, आप जयपुर से ऑपरेट करते हो, आप नागालैंड से ऑपरेट करते हो, तो नागालैंड जो है वो आपकी स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है, मुंबई और जयपुर जो है वो नॉन स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है। मुंबई और जयपुर के लिए लिमिट 1.5 सीआर की है, नागालैंड के लिए लिमिट 75 लाख की है। तो अब कौन सी लिमिट आपके ऊपर लगेगी? तो अगर आप नॉन सॉरी अगर आप स्पेशल कैटेगरी स्टेट से ऑपरेट कर रहे हो along with non special category states, then आपकी लिमिट जो है वो लोअर वाली एप्लीकेबल होती है, यानी कि 75 लाख की एप्लीकेबल होती है। That means कि अगर आप स्पेशल कैटेगरी स्टेट के अंदर हो तो आपके लिए लिमिट जो है वो हमेशा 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 कौन सी वाली लगती है, लोअर वाली लिमिट आपकी एप्लीकेबल होकर चलती है, राइट right. अब आगे क्या है सर, पर्पस क्या है Composition Scheme लेकर आने का? बेटा पर्पस है जो Composition Scheme का वो है छोटे टैक्स पेयर को सिंप्लिसिटी प्रोवाइड करना और उसकी कंप्लायंस कॉस्ट को रिड्यूस करना। देखिए आपका जो Composition Scheme है उसमें एक ही रिटर्न जाता है, एनुअल रिटर्न, राइट। और आपका जो क्वार्टरली पेमेंट ऑफ टैक्स होता है, क्वार्टरली पेमेंट ऑफ टैक्स होता है और एनुअल रिटर्न जाता है। तो यहां पर एक तो सिंप्लिसिटी है, आपको हर बार रिटर्न नहीं भरनी है, आपको जो स्टेटमेंट फाइल करनी है CMP 08 टैक्स पे करते वक्त, वो भी एक सिंपल स्टेटमेंट है जिसके अंदर बहुत डिटेल्ड इंफॉर्मेशन आपकी नहीं जाती है। तो हम छोटे टैक्स पेयर के लिए ईज ऑफ बिजनेस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए उसको सिंप्लिसिटी और कंप्लायंस कॉस्ट कम कर रहे हैं। कंप्लायंस कॉस्ट कैसे कम हो रही है सर? अगर मंथली रिटर्न नहीं भरेगा और क्वार्टरली स्टेटमेंट भरेगा और एनुअल में एक रिटर्न भरेगा तो सीए साहब का खर्चा जो है वो उसका कम हो जाएगा, कंप्लायंस कॉस्ट जो है वो रिड्यूस हो जाएगी। तो ये पर्पस है। अब सर ये Composition Scheme लाई किसके लिए गई थी? इनिशियली जो Composition Scheme लाई गई थी वो केवल और केवल गुड्स और रेस्टोरेंट सर्विस के सप्लायर के लिए लाई गई थी। सभी प्रकार के गुड्स सप्लायर कवर थे और केवल और केवल रेस्टोरेंट सर्विस आपकी कवर थी। सरकार कहती है कि अगर आप इनके अलावा और कोई सर्विस देते हो तो आपको Composition Scheme नहीं मिलेगी। बाद में सरकार ने यह फैसला अपना बदला और सेक्शन 10(1 के अंदर एक छोटा सा प्रोविजो डाला। उसने कहा कि आप गुड्स और रेस्टोरेंट सर्विसेज के साथ साथ अदर सर्विसेज भी दे सकते हैं, हम आपको Composition Scheme एलिजिबल रखेंगे। आप गुड्स और रेस्टोरेंट सर्विसेज के साथ साथ अदर सर्विसेज भी दे सकते हैं, आप Composition Scheme के लिए एलिजिबल रहेंगे। लेकिन जो अदर सर्विसेज है उसको हम रिस्ट्रिक्ट करेंगे, अदर सर्विसेज हम आपकी रिस्ट्रिक्ट करेंगे। Composition supplier are permitted to supply other services up to, restrict किया जाएगा 10% of turnover in the state और the UT in the preceding financial year और rupees five lakh whichever is higher. तो पिछले, पिछले साल का जो टर्नओवर है आपका स्टेट का, उसका 10% या फिर 5 लाख रुपए, दोनों में से जो भी हायर है उतनी आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो। लेट से आपका पिछले साल का टर्नओवर, आपका पिछले साल का टर्नओवर मुंबई का 60 लाख रुपीस का था और आपका कानपुर का टर्नओवर 40 लाख रुपीस का था, यानी कि टोटल टर्नओवर आपका 100 लाख रुपीस का था। आपने करंट फाइनेंशियल ईयर में Composition Scheme ऑप्ट कर लिया, आपने करंट फाइनेंशियल ईयर में Composition Scheme ऑप्ट कर लिया, तो अब आप अदर सर्विसेज कितनी दे सकते हो, आप अदर सर्विसेज कितनी दे सकते हो? अदर सर्विसेज के लिए सरकार ने कहा 10% of turnover of preceding financial year in the state, in the state या फिर रुपीस 5 लाख, या फिर रुपीस 5 लाख, या फिर रुपीस 5 लाख, इन दोनों में, इन दोनों में जो भी आपका हायर है, इन दोनों में जो भी आपका हायर है, राइट। अब मेरी बात जरा ध्यान से समझना, ये लिमिट जो है वो स्टेट वाइज एप्लीकेबल होती है, ये लिमिट जो है वो स्टेट वाइज एप्लीकेबल होती है, मतलब मुंबई के लिए अलग एप्लीकेबल होगी और कानपुर के लिए अलग एप्लीकेबल होगी। मुंबई में आपका टर्नओवर पिछले साल का 60 लाख का था, तो आप करंट फाइनेंशियल ईयर में मुंबई में अदर सर्विसेज कितनी दे सकते हैं? 10% of preceding financial year turnover, 60 lakh का 10% 6 लाख या फिर 5 लाख, दोनों में जो भी हायर है 6 लाख। कानपुर में आप सर्विसेज कितनी दे सकते हैं? पिछले साल के टर्नओवर का 10% या फिर 5 लाख रुपए, विच एवर इज हायर. तो आप मुंबई के अंदर Composition Scheme में रहते हुए 6 लाख रुपए तक की अदर सर्विसेज दे सकते हैं। कानपुर के अंदर आप Composition Scheme में रहते हुए 5 लाख रुपए तक की अदर सर्विसेज दे सकते हैं। जैसे ही मुंबई में आपका 6 लाख का सर्विस एक्सीड होगा, आप कंपोजिशन से बाहर हो जाएंगे। जैसे ही कानपुर में आपका 5 लाख में से आपका टर्नओवर सर्विसेज का बाहर होगा, आप कंपोजिशन से बाहर निकल आएंगे, राइट। ठीक है, अब अगली चीज जो आपको समझनी है कि सर ये एग्रीगेट टर्नओवर निकालते वक्त हमें क्या-क्या चीजों को कंसीडर करना है, तो इसको भी मैं अपने ही हैंडराइटिंग में आपको समझा देता हूं कि एग्रीगेट टर्नओवर में क्या-क्या चीजें आएंगी। बेटा एग्रीगेट टर्नओवर में आपकी जितनी भी आउटवर्ड supply है, एग्रीगेट टर्नओवर में आपकी जितनी भी आउटवर्ड supply है वो सब कंसीडर करी जाएंगी। आउटवर्ड supply जो टैक्सेबल हैं, और टैक्सेबल जो एफसीएम में है चाहे आरसीएम में है, मतलब मैंने माल बेचा, मैंने माल बेचा, उस पर टैक्स पे करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरा है चाहे आपका है। जो मैंने माल बेचा, जो मेरी सेल है, जो मेरी आउटवर्ड supply है, वो एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट बनेगी, चाहे उस पर टैक्स पे करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट को मेरी है चाहे मेरे रिसिपिएंट की है। जो मेरी सेल है वो मेरे टर्नओवर का पार्ट बनेगी। एग्रीगेट टर्नओवर के अंदर टैक्सेबल supply के साथ साथ आपकी एग्जेम्प्ट supply भी आती है, आपकी एग्जेम्प्ट supply भी आती है। अब एग्जेम्प्ट supply में क्या क्या आता है मेरे बच्चे? एग्जेम्प्ट supply के अंदर तीन चीजें कवर होती है। वो supply जो निल रेटेड है, वो supply जो कि आपकी नॉन टैक्सेबल supply है, नॉन टैक्सेबल supply आपको पता है शराब वगैरह, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, और लास्ट जो चीज आती है इसके अंदर वो आती है होली एग्जेम्प्ट supply. तो जो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन के थ्रू एग्जेम्प्ट कर रखी है वो जो नॉन टैक्सेबल है gst में आती ही नहीं है, या फिर जो आपकी निल रेटेड supply है वो आपकी एग्जेम्प्ट supply का पार्ट बनती है। इसके बाद तीसरी चीज जो आपको ध्यान देनी है, कवर करके चलनी है एग्रीगेट टर्नओवर के अंदर, वो है आपकी एक्सपोर्ट supply जो आपने दूसरे कंट्री में माल बेचा है। और तीसरा, सॉरी, चौथी चीज जो आपको कवर करके चलनी है इसके अंदर, चौथी चीज जो आपको कवर करके चलनी है इसके अंदर वो है inter state supply to distinct person. Inter state supply to distinct person. ये चार चीजें मेरे बच्चे, ये चार चीजें आपकी एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट बनती हैं। ये चार चीजें आपकी एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट बनती हैं। अब जो बातें मैं बोल रहा हूं जरा ध्यान से प्यार से समझिएगा। अब यहां पर एक नोट डलेगा और नोट कहता है अगर आपकी एग्जेम्प्ट supply है, अगर आपकी एग्जेम्प्ट supply है जिसका कंसीडरेशन, जिसका एग्जेम्प्ट supply है extending loans and advances, extending loans and advances, जिसका कंसीडरेशन, जिसका कंसीडरेशन इंटरेस्ट के रूप में आता है या फिर डिस्काउंट के रूप में आता है, उसे आप टर्नओवर का पार्ट नहीं बनाएंगे, उसे आप टर्नओवर का पार्ट नहीं बनाएंगे। सभी प्रकार की एग्जेम्प्ट supply आएंगी, सभी प्रकार की एग्जेम्प्ट supply एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट बनेंगी, सभी प्रकार की एग्जेम्प्ट supply एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट बनेंगी। लेकिन अगर एग्जेम्प्ट supply लोन्स और एडवांसेस एक्सटेंड करने वाली हैं जिनका कंसीडरेशन इंटरेस्ट और डिस्काउंट होता है, उसे आप एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट नहीं बनाएंगे। दूसरी चीज, क्या चीज?
टैक्सेस अंडर gst, इसे भी एक्सक्लूड किया जाएगा एग्रीगेट टर्नओवर से, इसे भी एग्रीगेट टर्नओवर में कंसीडर नहीं किया जाएगा। और तीसरी चीज, इनवर्ड supply जिसपे आप टैक्स दे रहे हो अंडर आरसीएम, आपने कोई supply ली है, आपने कोई इनवर्ड supply ली है जो कि रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में कवर होती है और आप उसके ऊपर टैक्स दे रहे हो, तो वो एग्रीगेट टर्नओवर का पार्ट नहीं बनेगी। अब ये पॉइंट बड़ा ही इलॉजिकल है। क्यों इलॉजिकल है? क्योंकि सर जब टर्नओवर की बात करते हैं तो टर्नओवर का मतलब होता है हमारी सेल और इनवर्ड supply का मतलब होता है परचेस। तो परचेस कभी भी, परचेस कभी भी टर्नओवर का पार्ट नहीं बनती, हमेशा सेल ही टर्नओवर का पार्ट बनती है। तो इनवर्ड supply कभी टर्नओवर नहीं होगी, टैक्सेस अंडर gst कभी एग्रीगेट टर्नओवर में नहीं जाएंगे, सभी प्रकार की एग्जेम्प्ट supply टर्नओवर में जाएंगी। लेकिन अगर आपकी एग्जेम्प्ट supply लोन्स और एडवांसेस एक्सटेंड करके इंटरेस्ट से आती है, लोन्स और एडवांसेस एक्सटेंड करके इंटरेस्ट से आती है, तो वो आपके टर्नओवर का पार्ट नहीं बनेगी। ठीक है। अच्छा, ये जो एग्जेम्प्ट supply है एक्सटेंडिंग लोन्स एंड एडवांसेस वाली, इसे एग्रीगेट टर्नओवर में भी कंसीडर नहीं करना है। और जो अदर सर्विसेज की लिमिट दी गई है, जो अदर सर्विसेज की लिमिट दी गई है, ये वाले टर्नओवर में भी इसे कंसीडर नहीं करना है। तो अदर सर्विसेज की लिमिट निकालते वक्त आप जब टर्नओवर इन द स्टेट लेते हैं तो इस टर्नओवर इन द स्टेट के अंदर भी एक्सटेंडिंग लोन्स एंड एडवांसेस वाली एग्जेम्प्ट supply को कंसीडर नहीं करेंगे। और जब आप एग्रीगेट टर्नओवर निकालते हैं वहां पर भी आप एक्सटेंडिंग लोन्स एंड एडवांसेस को कंसीडर नहीं करेंगे। इसके बाद अगला पॉइंट जो आपको समझना है कि कंपोजिशन के रेट कौन से होते हैं। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं other than manufacturer of ice cream, pan masala, tobacco and aerated water, and aerated water, अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं other than manufacturer of ice cream, pan masala, tobacco and aerated water, आपके ऊपर जो कंपोजिशन रेट लगता है वो लगता है वन परसेंट का, point five percent CGST, point five percent SGST of the turnover in the state in the union territory. Of the turnover in the state, turnover in the state का मतलब क्या हुआ? चाहे वो टर्नओवर टैक्सेबल हो, चाहे वो टर्नओवर एग्जेम्प्ट हो, आपके इस टैक्सेबल टर्नओवर पे भी वन परसेंट का कंपोजिशन रेट लगेगा, आपके एग्जेम्प्ट टर्नओवर पे भी वन परसेंट का कंपोजिशन रेट लगेगा। अगर आप रेस्टोरेंट सर्विसेज में एंगेज्ड हो तो आपका टोटल रेट लगता है five percent, two point five percent CGST, two point five percent SGST of the turnover in the state और इन द यूटी. अगेन यहां पर वर्ड टर्नओवर यूज किया गया है, टर्नओवर के अंदर टैक्सेबल टर्नओवर भी आएगा और एग्जेम्प्ट टर्नओवर भी आएगा, राइट। और अगर आप any other supplier of goods हो, बेसिकली आप ट्रेडर हो, अगर आप गुड्स के ट्रेडर हो, होलसेल ट्रेडर हो, रिटेल ट्रेडर हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, अदर देन मैन्युफैक्चरर हो, ठीक है, अदर देन मैन्युफैक्चरर हो, तो आपके ऊपर वन परसेंट का रेट लगता है, पॉइंट फाइव परसेंट का सीजीएसटी, पॉइंट फाइव परसेंट का एसजीएसटी, ध्यान से, of taxable supplies in the state और दी यूटी। अब यहां पर वर्ड क्या यूज किया है मेरे बच्चे, यहां पर वर्ड क्या यूज किया है, यहां पर वर्ड यूज किया है टैक्सेबल supply. यहां पर वर्ड क्या यूज किया था, टर्नओवर। तो जब टर्नओवर की बात हो रही है तो उसके अंदर टैक्सेबल टर्नओवर भी आएगा, एग्जेम्प्ट टर्नओवर भी आएगा। तो अगर आपने Composition Scheme ली है, अगर आपने Composition Scheme ली है और आप मैन्युफैक्चरर हैं, तो आप अपने टैक्सेबल टर्नओवर पे, एग्जेम्प्ट टर्नओवर पे एक परसेंट का कंपोजिशन टैक्स देंगे। अगर आपने रेस्टोरेंट सर्विस ली है तो आप अपने टैक्सेबल टर्नओवर पे, आप अपने एग्जेम्प्ट टर्नओवर पे एक परसेंट का कंपोजिशन वाला gst देंगे। अगर आप अदर सप्लायर ऑफ गुड्स हैं तो आप वन परसेंट का कंपोजिशन gst देंगे केवल और केवल अपने टैक्सेबल सप्लाईज के ऊपर, राइट। अब कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं अगर आपने Composition Scheme ली है तो। सर ये Composition Scheme उनको नहीं मिलेगी जो लोग ऐसी supply करते हैं जो gst में कवर ही नहीं होती। अगर आप नॉन टैक्सेबल supply कर रहे हो तो आपके लिए Composition Scheme नहीं है। मतलब आप अल्कोहलिक लिकर में अगर डील करते हो, आप पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स में अगर डील करते हो, तो दोस्त आपको कंपोजिशन नहीं मिल पाएगी। अगर आपने Composition Scheme ली है तो आप दूसरे स्टेट पे माल बेच नहीं सकते, दूसरे स्टेट से माल खरीद सकते हो। अगर आपने Composition Scheme ली है तो आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू माल नहीं बेच सकते। अगर आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू माल बेचेंगे तो आपको Composition Scheme नहीं मिलेगी। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं नोटिफाइड गुड्स के तो आपको Composition Scheme नहीं मिलेगी। नोटिफाइड गुड्स कौन-कौन से हैं? आप मैन्युफैक्चरर हैं ice cream and other edible ice के, आप मैन्युफैक्चरर हैं पान मसाला के, आप मैन्युफैक्चरर हैं टोबैको के, आप मैन्युफैक्चरर हैं एरेटेड वाटर के। तो अगर आप इन चार चीजों के मैन्युफैक्चरर हैं तो आपको Composition Scheme नहीं मिलेगा। लेकिन मेरे भाई ध्यान देना कि अगर आप इनके ट्रेडर हैं, अगर आप इनके ट्रेडर हैं, आप आइसक्रीम के ट्रेडर हैं, पान मसाला के ट्रेडर हैं, टोबैको के ट्रेडर हैं, एरेटेड वाटर के ट्रेडर हैं, मैन्युफैक्चरर नहीं है, तो ट्रेडर के लिए Composition Scheme अवेलेबल है, मैन्युफैक्चरर के लिए Composition Scheme अवेलेबल नहीं है। अगली बात मैंने आपको बताई थी कि Composition Scheme जो है वो हम रजिस्टर्ड पर्सन को देते हैं, और अगर रजिस्टर्ड पर्सन का ऑफिस मुंबई, कानपुर, चेन्नई, जयपुर अलग-अलग स्टेट्स में चल रहा है, तो अगर एक जगह पर उसने Composition Scheme ली तो वो ऑटोमेटिकली बाकी स्टेट्स में भी एप्लीकेबल होगी। सिमिलरली अगर वो एक स्टेट्स में Composition Scheme से बाहर निकलता है तो वो बाकी स्टेट्स में से भी Composition Scheme से बाहर निकल जाएगा। मतलब ये पैन बेसिस पे एप्लीकेबल होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप कुछ स्टेट में कंपोजिशन में रहें और बाकी स्टेट में नॉर्मल रहें। ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक बिजनेस के लिए कंपोजिशन लें और बाकी बिजनेस के लिए आप नॉर्मल स्कीम ले लें, ऐसी सुविधा उपलब्ध नहीं है। जिस व्यक्ति ने Composition Scheme लिया है वो रिसिपिएंट से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकता, उसे कंपोजिशन टैक्स अपनी पॉकेट से पे करना पड़ेगा। जिस व्यक्ति ने Composition Scheme ली है वो व्यक्ति आईटीसी नहीं ले सकता। जिस व्यक्ति ने Composition Scheme ली है वो टैक्स इनवॉइस इशू नहीं करता है, वो बिल ऑफ supply इशू करता है और बिल ऑफ supply के ऊपर वो क्लियरली लिखता है कि मैं एक कंपोजिशन टैक्सेबल पर्सन हूं जो कि एलिजिबल नहीं है टैक्स कलेक्ट करने के लिए सप्लाईज के लिए। ध्यान रहे, जिसने Composition Scheme ली है मेरे दोस्त, जिसने Composition Scheme ली है मेरे दोस्त, वो कभी भी टैक्स इनवॉइस इशू नहीं करता है। जिसने भी Composition Scheme ली है मेरे दोस्त, वो कभी भी टैक्स इनवॉइस इशू नहीं करता है, राइट। इसके बाद आता है रूल नंबर थ्री। रूल नंबर थ्री क्या कहता है कि अगर कोई व्यक्ति पहली बार रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर रहा है तो हम उसे ऑप्शन देंगे R E G zero one part B के अंदर कि वो Composition Scheme के लिए अप्लाई कर दे, और जब से उसका रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव होगा तब से उसका Composition Scheme भी इफेक्टिव हो जाएगा। जैसे मान लीजिए मैंने पहली बार रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया और मैंने जब रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया तो मुझे ऑप्शन दिया जाएगा कि मैं Composition Scheme लेना चाहता हूं तो ले सकता हूं। और मान लीजिए मेरा रजिस्ट्रेशन इफेक्टिव हुआ 10 अक्टूबर से, तो मेरा Composition Scheme भी इफेक्टिव हो जाएगा 10 ऑफ अक्टूबर से, राइट। इसके बाद रूल फोर कहता है कि अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड पर्सन है तो आपकी Composition Scheme इफेक्टिव होगी अगले फाइनेंशियल ईयर के पहले तारीख से, अगले फाइनेंशियल ईयर के पहले तारीख से। मतलब अगर आपको 2021 के लिए Composition Scheme चाहिए तो आपको 1920 में हमको इंटीमेशन देना पड़ेगा और आपकी Composition Scheme इफेक्टिव हो जाएगी 1 अप्रैल 2020 से। अगर आपको 2021 में Composition Scheme चाहिए तो आपको 1920 में हमको इंटीमेशन देनी पड़ेगी और 1 अप्रैल 20 से आपको Composition Scheme दे दी जाएगी। एक बार आपको Composition Scheme दे दी गई तो 90 दिन के अंदर आपको आईटीसी जीरो थ्री भर के अपना आईटीसी क्या करना है, बुक्स में से रिवर्स करना है। अगर आपने सेक्शन नंबर 18 पढ़ा होगा आईटीसी के अंदर तो आपको यह बात समझ में आ रही होगी, अगर नहीं पढ़ा तो अभी जब आईटीसी का रिवीजन होगा तो इस पॉइंट को कोरिलेट कर लेना, आपको बात समझ में आ जाएगी। इसके बाद अगर आप कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हैं या फिर आप नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन हैं तो आपके लिए Composition Scheme अवेलेबल नहीं है। रूल नंबर 6 कहता है सर जैसे ही करंट फाइनेंशियल ईयर में आपका टर्नओवर एक्सीड करता है 1.5 करोड़ को या फिर एक्सीड करता है 75 लैक्स को, आप Composition Scheme से बाहर निकलकर आ जाएंगे और उसके बाद आपको विद इन 30 डेज क्या करना है, आईटीसी जीरो वन फाइल करना है ताकि आप अपना आईटीसी रिक्लेम कर सकें। यह भी पॉइंट सेक्शन नंबर 18 के साथ जुड़ा हुआ है। मोटी मोटी बात जो समझने वाली है वो सिर्फ इतनी सी है मेरे बच्चे, मोटी मोटी बात जो समझने वाली है वो सिर्फ इतनी सी है मेरे बच्चे। लेट से let's say preceding financial year में आपका turnover, let's say let's say preceding financial year में आपका टर्नओवर 100 लाख था, ठीक है, प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर ले लेता हूं 19-20, और करंट फाइनेंशियल ईयर 20-21 में आपने 1 अप्रैल को Composition Scheme ऑप्ट कर लिया, Composition Scheme ऑप्ट कर लिया। माता रानी की आपके ऊपर बड़ी कृपा रही, माता रानी की बड़ी कृपा रही और 10 सितंबर आते आते, 10 सितंबर आते आते आपका टर्नओवर, आपका टर्नओवर एक्सीड कर गया, एक्सीड कर गया 1.50 सीआर। 10 सितंबर को आपका टर्नओवर एक्सीड कर गया 1.50 सीआर। 10 सितंबर को आपका टर्नओवर एक्सीड कर गया 1.50 सीआर। तो आप 10 सितंबर को Composition Scheme से निकलकर नॉर्मल स्कीम के अंदर प्रवेश करेंगे। और अब आप क्योंकि नॉर्मल स्कीम में आ चुके हैं तो अब आप आईटीसी लेने के लिए एलिजिबल हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको विद इन 30 डेज, आपको विद इन 30 डेज आईटीसी 01 फाइल करके अपना आईटीसी क्लेम करना है, जो ठीक एक दिन पहले आपके पास 9 तारीख को जो आपके पास माल पड़ा होगा। अगर मैं आपको बता दूं तो किन किन चीजों का क्रेडिट मिलेगा सर, रॉ मटेरियल का क्रेडिट मिलेगा, रॉ मटेरियल इन डब्ल्यूआईपी का क्रेडिट मिलेगा, raw material in finish goods का क्रेडिट मिलेगा और कैपिटल गुड का आपको रिड्यूस्ड क्रेडिट मिलेगा। ये बातें हम लोग सेक्शन नंबर 18 में दोबारा से अच्छे से पढ़ेंगे, तब हम उसको समझ लेंगे। अभी के लिए बस मोटी मोटी बात बस ये समझो कि आप करंट फाइनेंशियल ईयर में Composition Scheme में तब तक हो, आप करंट फाइनेंशियल ईयर में Composition Scheme में तब तक हो जब तक आपका टर्नओवर 1.5 करोड़ एक्सीड नहीं कर जाता। और अगर आप स्पेशल कैटेगरी स्टेट में हो तो ये 1.5 करोड़ की लिमिट 75 लाख हो जाएगी। तो जब तक आपका टर्नओवर, जब तक आपका टर्नओवर करंट फाइनेंशियल ईयर में 1.50 सीआर तक है और जब तक आपका टर्नओवर 75 लाख है in the special category state, तब तक आप Composition Scheme में बने रहते हैं। और जैसे ही आपका टर्नओवर इस लिमिट को एक्सीड करता है करंट फाइनेंशियल ईयर में, वैसे ही आप Composition Scheme से निकलकर नॉर्मल स्कीम के अंदर प्रवेश कर लेते हैं, राइट। इसके बाद, इसके बाद सेक्शन 10(2A आया, सेक्शन 10(2A आया उन लोगों के लिए जो सिर्फ और सिर्फ सर्विस देते हैं। 10(2A उन लोगों के लिए आया जो सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं, सर्विसेज देते हैं। देखो सेक्शन 10 जब इनिशियली लाया गया था, मैंने आपको बताया सेक्शन 10 जब इनिशियली लाया गया था तो मैंने आपको बताया वो सिर्फ और सिर्फ किन के लिए लेकर आया था, वो सिर्फ और सिर्फ गुड्स और रेस्टोरेंट सर्विस के लिए लाया गया था। इसके साथ साथ आप अदर मार्जिनल सर्विसेज दे सकते हैं, लेकिन अगर आप केवल सर्विस प्रोवाइडर हैं तो इनिशियली आपके लिए कोई भी Composition Scheme नहीं थी, जिसको सुन के हमारे जो सर्विस प्रोवाइडर है वो मोदी जी से बहुत ज्यादा खफा हो गए और बाद में मोदी जी ने उनके लिए सेक्शन 10(2A की व्यवस्था करी। और टेन टू ए क्या है, एक ये प्रिजम्पटिव स्कीम है, it is also a composition scheme for the service provider. ये किनको मिलती है सर? ये उन लोगों को मिलती है जिनका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर 50 लाख रुपए एक्सीड नहीं करता। तो सर्विस प्रोवाइडर के लिए मोदी जी ने लिमिट कितनी रखी है? 50 लाख रुपए की लिमिट रखी है। तो अगर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में आपका टर्नओवर 50 लाख एक्सीड नहीं करता तो आप करंट फाइनेंशियल ईयर में Composition Scheme के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। कंपोजिशन रेट जो रखा गया है वो 6% रखा गया है, जिसमें 3% का सीजीएसटी है और 3% का एसजीएसटी है। अब इसकी जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो बिल्कुल सेम है जो सेक्शन 10 में आपने रिस्ट्रिक्शन पढ़ी कि आप कोई भी ऐसी supply नहीं कर सकते जो नॉन टैक्सेबल है, आप दूसरे स्टेट में supply नहीं कर सकते, दूसरे स्टेट से supply ले सकते हैं, इनवर्ड ले सकते हैं, आउटवर्ड आप नहीं दे सकते, आप ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू supply नहीं कर सकते, आप अगर नोटिफाइड स्कीम पे आते हैं मतलब प्रिजम्पटिव स्कीम में आते हैं तो आप टैक्स का पैसा कलेक्ट नहीं कर सकते, आप आईटीसी नहीं ले सकते, आप बिल ऑफ supply इशू करेंगे, टैक्स इनवॉइस आप इशू नहीं करेंगे, बिल ऑफ supply के ऊपर आप क्लियरली मेंशन करेंगे कि आप क्या है, आप एक प्रिजम्पटिव स्कीम ऑप्टर है और आप कलेक्ट नहीं कर सकते हैं टैक्स। और अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं नोटिफाइड गुड्स के तो आपको composition scheme under section ten two A उपलब्ध नहीं होगी। और बाकी सारी कंडीशंस जो आपने अभी सेक्शन 10(1 में पढ़ी हैं वो इक्वली एप्लीकेबल होती हैं टेन टू ए के अंदर। मोटी मोटी चीज जो टेन टू ए में आपको रिमेंबर करनी है कि भाई साहब ये हमें कब मिलती है, जब हमारा टर्नओवर 50 लाख होता है पिछले साल, तभी हम करंट ईयर में प्रिजम्पटिव स्कीम ले सकते हैं। अगर हम करंट ईयर में प्रिजम्पटिव स्कीम लेते हैं तो 6% का हमारे ऊपर रेट लगता है। सर क्या करंट फाइनेंशियल ईयर में हमारे पास presumptive scheme throughout the year रहेगी? The answer is no. जब तक आपका टर्नओवर करंट फाइनेंशियल ईयर में 50 लाख एक्सीड नहीं करता है तब तक ही आप प्रिजम्पटिव स्कीम में रहेंगे। मतलब जो पॉइंट अभी आपने ये वाला पढ़ा, ये पॉइंट भी इक्वली एप्लीकेबल होता है प्रिजम्पटिव स्कीम के ऊपर। मतलब अगर पिछले साल आपका टर्नओवर अप टू 50 लाख है तो आप करंट फाइनेंशियल ईयर में प्रिजम्पटिव स्कीम ले सकते हैं, लेकिन आप करंट फाइनेंशियल ईयर में प्रिजम्पटिव स्कीम में तब तक रहेंगे जब तक आपका टर्नओवर 50 लाख एक्सीड नहीं कर जाता। जिस दिन आपका टर्नओवर 50 लाख एक्सीड कर जाएगा उस दिन आप प्रिजम्पटिव स्कीम से निकलकर नॉर्मल स्कीम के अंदर प्रवेश कर जाएंगे। So this is the complete chapter जो हमने रिवाइज किया कंपोजिशन का। उम्मीद करता हूं आपको सब बातें जो आपने पढ़ी थी वो याद आ गई होंगी और छोटी मोटी बातें जो आपने मिस आउट करी थी वो बातें आपकी यहां पर कवर हो गई होंगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है मेरे दोस्त तो लाइक जरूर करना है, बिना लाइक करे काम नहीं बनेगा, लाइक जरूर करना है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना है और अपने सभी दोस्तों के साथ बेटा इस वीडियो को जरूर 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 शेयर करना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट रिवीजन में, तब तक अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और जरूर से एक बार कमेंट करके बताइएगा कि इन रिवीजन वीडियोस में आपको क्या अच्छा लग रहा है और क्या आप सजेशन देना चाहते हो जो मैं आगे आने वाले वीडियोस में इनकॉर्पोरेट कर सकूं। राइट, चलो अपना ख्याल रखो, till then bye bye, have a nice day.